के नमश्यक्रार दुस्तों बहुत बहुत स्वागत आपका मेरी YouTube चैनल Qnall Technical Solutions दोस्तों कैसे हैं आप सब में उमेद करता हूं कि आप जो हैं बहुत और विडियो केल्वेशिक ने वाली हैं contrast आज या पीचल करने होग होगे दोस्तों एक्से सब हमेस्टाइबर ने हमेना इक्सलेश्च पर काम कर्ते हूं word या excel के अंदर काम करते हुए अगर मुझे कोई calculation करनी होती है तो मुझे या तो calculator आपने हाथ में रखना पड़ता है या फिर मुझे mobile से calculation करनी पड़ती है कुछ ऐसा हो सकता है कि Excel या word पे काम करते हैं अगर मैं calculation कर रहा हूँ किसी भी चीस की calculation हो सकते है माल लेजिए office की calculation हो माल लेजिए मंधली calculation हो माल लेजिए कोई छोटी मोटी घर की calculation करनी हो तो कोई भी calculation करने के लिए उन्हें अपना mobile या फिर अपना calculator साथ में रखना पड़ता था वो ये चाहते हैं कि ऐसा हो जाए कि laptop में आधी side पे तो आजे उनका Excel का work या फिर MS Word का work और आधे में आजे हैं उनका calculator क्या ऐसा कुछ हो सकता है उन्होंने मुझे से पूछा कि क्या क्या कुछ हो सकता है कि मैं calculator साथ साथ ही use कर लूँ मतलब मेरे जो यहां पर बटन लगे हुए है इसी से मैं calculator यूज कर लूँ और word एक्सल में भी उसी से काम कर लूँ और calculator भी साथ साथ में यूज करता रहूँ जिससे जो मेरा काम है बहुत ज़्यदा असान हो जाएगा क्योंकि पहले मैं अपने laptop में एक्सल में लिखता हूँ फिर mobile को उठाता हूँ और mobile में calculation करता हूँ या फिर calculator को साथ में रखना पड़ता है पहले एक्सल या वर्ड के अंदर काम करता हूँ काम करने के बदद calculator में calculation करनी पड़ती है तो मैंने का भाई ऐसा है ठीक है ऐसा है कि आप अपने laptop के अंदर आधे portion में में MS Excel या फिर MS Word खोल सकते है पर आधे portion में आप जो है calculator खोल के बहुत ही असानी से अपने laptop के keyboard से calculator भी यूज़ कर सकते है और साथ में typing करते वक्त जो है अपने Excel में calculation कर सकते है या फिर typing कर सकते है MS Word में calculation करना चाहती है तो ठीक है दोनों काम बहुत यहसानी से आपके से laptop के अंदर हो जाएंगे आपको अलग से calculator लेने की या पर mobile में calculation करने की बिल्कुल भी जो नहीं है तो दोस्तों मैंने उनको यह वाले trick तो बता दी कि किस तरीके से वो आधे portion में अपना काम कर सकते हैं और आधे portion में जो है किस तरीके से अपने calculator आपको बताने बाला हूँ तो अभी जो है मैं आपको अपने laptop स्क्रीट के तरह लेकर चलूँगा और आपको बहुत यह असानी से बता हूँ किस तरीके से आप laptop में calculation कर सकते हैं हाँ अगर मेरे चैनल पर नए है तो इस चैनल को सब्स्क्राइब कर लिजेगा क्योंकि हमारे चैनल को जो है laptop computer LCD already repairing computer laptop secret and tech selected videos आती रहती है तो चैनल को सब्स्क्राइब करना बिक्रूबन बुलिएगा और वीडियो को एक लाइक जरूब कर दीजेगा मुझे बहुत ज़्यादा motivation मिलता है वीडियोस पनाने के लिए तो चलिए दोस्तों चलते हैं laptop की तरफ तो दोस्तों जैसा की आप देख सकते हैं मैं ले आया हूँ आपको अपने laptop स्क्रीन की तरफ तो दोस्तों जैसा की आप देख पा रहे होंगी यहाँ जो है मेरा MS Excel खुला हुआ है तो MS Excel के उपर जो है मैं डबल क्लिक सबसे पहले कर देता हूँ ठीजे तो यहाँ जो है मैंने डबल क्लिक कर दिया है अगर आप बड़ा करना चाहते हैं तो इस तरीके से फुल स्क्रीन कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पर बिलैंक के उपर आप जो है क्लिक कर लीजिए तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर हमारा MS Excel जो है बहुत यहसाने से खुझ चुका है ठीक है अब आपको मैं बतारा चाहता हूँ कि आप जो है क्लिक करना होगा क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर पूरा लिख देना है तो यहाँ जो है मैंने कैलिकुलेटर सिर्फ C-A-L लिखा तो कैलिकुलेटर जो है यहाँ हमारे को दिख गया है ठीक है यहाँ पर आपको डबल क्लिक करना होगा double click करते ही दोस्तों यहाँ पे से आपको cross कर देना है और देख सकते हैं यहाँ हमारा calculator जो है open हो चुका है दूसरा step बता देता हूं किस तरीके से calculator को open करना है दूसरा step जो है दोस्तों आपको क्या करना होगा window की key को पकड़ के रखना है और साथ में जो है R को press करना है जैसे ही आप window की key plus R प्रेस करेंगे आपको यहाँ पे लिखना होगा C-A-L-C ठीक है यहाँ आपको लिखना है C-A-L-C ठीक है जैसे ही आप लिखेंगे यहाँ पे आपको OK पे क्लिक कर देना है जैसे ही आप OK पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा time लेगा और यहाँ आपका calculator खुल के तयार है आप calculator को थोड़ा सा side कर लेते हैं आपको मैं एक चीज़ बताना चाहूंगा calculator को भी आप full screen कर सकते हैं देखिए फुल स्क्रीन में भी calculator आप यूज़ करना चाहें तो कभी यूज़ कर सकते हैं ठीक है पाभी मैं के लिए मैं इसको छोटा कर देता हूं ठीक है आप छोटा करने के वाद आपको यहाँ से जो है MS Excel को भी छोटा कर लेना है मैं इसको छोटा कर लिया अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा बढ़ा करना है तो आप थोड़ा सा इसको साइड में ले आइए और हलका सफो है इसको बढ़ा कर लीजिये आप बहुत यह असानी से बढ़ा कर सकते हैं से पकड़ के इसको नीचे की तरफ खीज़ दीजिये तो आप बहुत यह सारी से कर सकते हैं अब आपको यहां पर कुछ भी करना हों जैसे आपको एक कैल्कुलेशन करनी है 5-0-0-0 प्लस 5-0-0 मालनीजी आपको यह calculate करना है अब आप उसको calculate करने के लिए अपना calculator या mobile उठाना पड़ेगा उससे बड़ी आप पते क्या करें यहाँ पर एक बारी click करें और अपने keyword में press कर दीजिए 5-0-0-0 प्लस 5-0-0 और यहाँ पर जो जो है देखिए 10,000 लिखा आ गया एक calculation और करके दिखाता हूँ मालनीजी आपको यह calculate करना है इतना बड़ा है और यहाँ से प्लस दबाया और यह आपको calculate करना है अब आपको यह calculation करने के लिए calculator उठाना पड़ेगा calculator उठाना पड़ेगा calculator उठाना ही जुड़ती नहीं है यहाँ से इसको बिल्कुल delete करना है delete करने के बाद आपको यहाँ देखना है 23455 ठीक है और यहाँ पर प्लस का sign दबाके 2356 करके यहाँ से प्लस कर लेना देख लीजिए 25811 तो कितनी ही असान तरीके से अगर माल लीजे दोस्तों आपके उपस calculator या mobile में calculator available वैसे तो होता है अगर नहीं है या फिर आपको करने की जुड़ती नहीं है दोनों चीज़ आप क्यों रखके बैठे हैं अगर आपका काम पूरा का पूरा अगर laptop में ही हो रहा है तो आप कर सकते हैं एक बार ही आपको यहाँ क्लिक करना है काम को करना है काम करने के बाद में कोई भी number select कर लीजिए यहाँ पर आपको calculation करना है तो यहाँ पर एक बार ही क्लिक करके फटा फट से यहाँ से जो है ऐसे करके भी calculation कर सकते है mouse से या आपको manually press करना चाते है तो manually भी press कर सकते है देख लिए backspace से calculator आपका delete कर रहा है कोई भी number यहाँ पर डाल दीजिए plus का sign दबाईए जितनी बड़ी calculation करनी है आप कर सकते है enter का button दबाते ही calculation हो जाएगी आपको यह भी दबाने की जूटते नहीं है enter का button दबाएंगे enter का button दबाते ही आपकी जो है calculation आजाए की सामने multiply करना चाते है 852 और यहाँ से multiply कर लीजिए 6589 ठीक है यहाँ से enter दबाएंगे answer आपके सामने है तो दोस्तों बहुत ही असानी से हमारा जो काम है यहाँ से जो है इसको छोटा कर लीजिए यहाँ से अगर जादा बड़ा हो रहा है तो छोटा बड़ा आप यहाँ से कर सकते हैं यहाँ पर रखके क्लिक करके आपको जितना बड़ा करना है आप कर सकते हैं तो दोस्तों इस तरीके से जो है आप एक ही जगा पर अपना ताम कर सकते है और एक ही जगा पर जो है calculation कर सकते है माउस से करना चाहे तो माउस से कर सकते है अगर अपने जो है keyboard के बटनों से करना चाहते है तो keyboard के बटनों से भी आप जो है calculation कर सकते है और यहाँ पर type करना चाहें तो एक ही साथ type भी कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो नीचे comment section में comment करके जुरूर बताईगा और दोस्तों इस वीडियो के ज़्यादा तो शेर कीजेगा अपने दोस्तों के साथ में ताकि जादा से जादा लोगों को पता लग पाए कि हम जो है अपना एक तो calculator किस तरीके से open कर सकते हैं लैप्टोप के अंदर में दूसरा अगर हम कभी MS Excel में या MS Word में काम कर रहे हैं तो साथ के साथ अगर हमें calculation करनी हो तो हमें जो है कोई भी मुबाइल का calculator तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा मैंने कितनी ही असान तरीके से आज आपको बताया कि आप आदे लैप्टोप में किस तरीके से MS Word या MS Excel खोल सकते हैं और साथ में calculator को किस तरीके से खोल कर अपनी calculation जो है साथ-साथ कर सकते हैं तो दोस्तों कैसा लगा वेरा वीडियो निचे comment section में comment के जरूर बतायेगा और इस वीडियो को ज़्यादा शेर किजीए के अपने दोस्तों के साथ में ताकि जादा से ज़्यादा लोगों को पता लग पाए कि किस तरीके से जो है आधे laptop में MS Excel या MS Word खोल के अपना काम कर सकते हैं और आधे section में अपना calculator किस तरीके से ओन कर सकते हैं और calculation बहुत ही असानी से कर सकते हैं जिसके बाद जो है में calculator या mobile से calculation करने की बिल्कुल पिज़ूर नहीं है और दोस्तो हमारे चैनल पर जो है laptop computer LCD LED रिपेरिंग computer laptop secret and text directory वीडियोज भादी रहती है तो चैनल को subscribe करने बिल्कुल मत बुलिएगा और वीडियो को जो है एक like जोरूर कर दीजेगा क्योंकि दोस्तो आपके एक like करने से जो मुझे बहुत जादा motivation मिलता है वीडियोज बनाने के लिए तो दोस्तो आज के वीडियो में से इतना ही इस वीडियो को ज़़दा शेयर करें चैनल को subscribe करें वीडियो को like करें धनिवाद दोस्तो आज का और गुडियो तेखनी की लिए तो